डॉक्टर आगिनी जवाब आया है मुझे ऐसा प्रतीत होता है कि जब जब सत्र में पिछले डाई वर्षों में आपके विभाद के द्वारा जब भी फ्रश्न पूछे गए हैं तो आपका एक सेम आंसर है कि हमने इतने जिला हस्पिताल इतने मेडिकल कॉलेज इतने डाईलिसिस की मशीन इतने एंबुलेंस अध्यक जी मेरा बड़ा ही सवाल था और अगर आपने ये बताया है कि आपके इतने जिला हस्पिताल इतने मेडिकल कॉलेज़ हैं तो मैं इस सदन के माध्यम से जौनपुल से जो हमारे मिडिकल कॉलेज़ उसकी कुछ पिच्चर है वो आपको दिखाना चाहूंगी कि जहां पे काला पानी तैर रहा है जो बिल्डिंग्स है वो बनने से पहले खंड एर हो चुकी है ये सिती है और आप इसे गिना करके जवाब देना चाहते है कि आप अपने विभाग में क्या कारे कर रहे है मैं ये टेबल कर दूँगी अध्यक जी ताकि ये मंत्री जी के पास जो असली पिक्चर्स है वो पहुचे और उन्हें पता चले कि जो बार बार आप ये कहते हैं कि हमने मेडिकल कॉल Medium believe बना दिये जिलासपताल बना दिये उनिलासपतालों और मेडिकल कॉलेज़ की क्या सित्य है उस दिन पहले वहाँ की बच्चित धरना दे रहते जिनें हम देश का भविष्य और आगे इं मेडिकल कॉलेज़ में आज उनके पास ना शुद्ध पेजल है ना बिजली है ना पानी है हम मरीजों को क्या ठीक करेंगे मंत्री जी हमारे तो डॉक्तर बिमार हो रहे हैं कभी डेंगल कभी मलेरिया और कभी जॉंडिस से यह स्थिती है अदेख जी इस रियली शेम फॉर यूपी हेल्फ मिनिस्टर and the Department of Health Ministry और आज सेंटरल में तीसरे टेनियर के बाद भी अगर मेडिकल कॉलेजिस की यह स्थिती है इस डेफिनिटल एशेम फॉर डिस सरकार की आप इस तरही के किस स्थिती इलाकर के रखी है आपने अध्यर जी जवाब में इन्हें ये देना चाहिए था कि गंभीर बिमारीयों के लिए जो हमारे डॉक्टर्स होते हैं चाहे वो पलिएटेव मेडिसिन के डॉक्टर्स हो चाहे आपके उंको सर्जेंस हो, उंकोलोजिस्ट हो, गानेकोलोजिस्ट हो, निूरो अनेसीश आपके पास कितने आईसीओ के बैड़्स हैं कितने वेंटिलीटर्स हैं अगर यह जवाब आता तो वाकई मुझे लगता कि आपके विभाग को कोई जानकारी है और सही में आप सरकार की और जनता के लोगों के लिए कुछ काम कर रहे हैं हद्यव जी मैं वापस से अपने प्रशनों पे आऊंगी कि मंत्री जी सिर्फ और सिर्फ आपसे दो प्रशन हैं और उसके उत्तर गोल गोल ना घुमा करके सीधी तरीके से बस बता दीजे कि आज उत्तर प्रदेश कैंसर जैसी बिमारी में देश में टॉप कर रहा है यह प्र आपके बढ़ते चले जा रहे हैं और इन गरीब मरीजों के पास ना तो पैसा है इलाज कराने के लिए और ना अस्पतालों में बेड़ इन परिस्थितियों में अगर वो मरीज किसी प्राइवेट अस्पताल में जाता है बड़ा-बड़ा इस्टिमेट मिलता है क्या सरकार कैंसर के सारे उत्तर प्रिदेश के मरीजों को उनका जो इस्टिमेट जहां से भी बन करके आता है उसका एक मुस्थ में पैसा उपलब्द कराएगी की नहीं कराएगी मेरा दूसरा सवाल है मंत्री जी कि आज जब आपने जवाब नहीं दिया कि आपके पास सूपर स्पेशालिटी के डॉक्टर कितने बढ़ रहे हैं पेशिंट के अनुपात में वेंटिलेटर और आईस्यू कितने हैं तो इन परिस्तितियों में जितने भी आपके प्राइव और वेंटिलेटर क्योंकि ये ऐसे मरीज होते हैं ब्रें हैमरेज के मरीज होते हैं इनके पास समय नहीं होता है मंत्री जी अगर एक्सिडेंट हो गया आज बीपी बढ़ गया और ब्रें हैमरेज हो गया तो तुरंत उसका उपरेशन होना है लेकिर उनके पास पैसा नहीं ह समय पर इलाज दिलाने के लिए क्या सरकार काम करेगी बहुत-बहुत धन्यवाद माने उपुफंदी आपका जो सवाल था उत्तरप्रदेश सरकार गंभीर बिमारियों से पीडिक मरीजों के उम्रती दर्कोग हटाने के लिए क्या काम करें हमने इस समझ में इस पस्त जवाब दिया है कि उत्तरप्रदेश सरकार ने अपने जिस्टिक हास्पिटल्स के माध्यम से तर्शरी केर के हास्पिटल्स के माध्यम से लगातार को चिकिस्सा बेवस्था देने का काम किया है जहां तक गंभीर मरीजों के धना भाव का सवाल है इसके लिए मानी पधान मंत्री ज पूरे भारत वर्थ में उत्तर प्रदेश नंबर एक पर है आइसमान भारत कार्ड बनाने में और हमने फरकारी अस्पतालों के साथ साथ प्राइवेट अस्पतालों को भी उसमें चिन्हित किया है इस्टेट किया है वहां भी हम निशुल इलाज दे रहे हैं सबसे बड़ी बात यह हैं एम्बूलेंसे के बारे में हमारी 102 एम्बूलेंसे और 108 एम्बूलेंस लगातार काम कर रही है 200 एम्बूलेंस हमारे पास 108 की है 270 एम्बूलेंस हमारे पास 102 की है और इनको हम लगातार मरीज को अस्पतालों तक पहुँचाने का काम कर रहे हैं बिएलेसीज की चिंता हमानी सद्दस ने की. डालेसीज के बारे में उथ्ण प्रदोश में इससे पहले जिला इस से पर डालेसीज नहीं होते. बड़े सहरों में कानपूर, लखनव, मेरत, बनारस इसे बड़े सहरों में होते. दाइलेसिस की सुधा देने वाला राज चाउत्तर जन्पदों में आप हर जिला मुख्यालेबर डिस्टिक हास्पिटल में दस वेडार बुखलब्द हैं जिसने डाइलेसिस की सुधा हम दे पा रहे हैं एकट्तर हमारे जिलाची किसाल नहीं हैं जहां सिटी स्केम की सुधा पहली बार दे पार रहें पहले दिस्टिक हस्पिटर्स में सिटी स्केम की सुधा नहीं होगा इसके अलावाद पीबी रोग्यों के बारे में आपनी चिंता ही नहीं कि पीबी रोग्यों के बारे में पहली बार उत्ते प्रदेश सरकार ने पीबी रोग्यों को इतनी बड़ी संख्या में चिन्नित किया है और चिन्नित करने के साथ साथ पीबी से मुक्ति दिराने के लिए हम उनको गोध भी ले रहे हमारे सभी अधिकारी हमारे मानी विधाय गण हमारे जन्पृतिदी गण और उनको पोसल सामिग्री भी उपलब करा रहे हैं पीबी की रोगयों की संख्या में हम तेजी के साथ कम करने के दर तेजी के साथ आगे काम कर रहे हैं इसके इसके अलावा सभी जिलाची चिकिस सालों में हमने एक critical care unit बनाए है जो आज तक नहीं थे जो 50 और 100 बेट के हैं जहाँ पर हम सभी तरसरी care की सुधाएं उपलब्द कराने जा रहे हैं जहाँ तब specific सवाल cancer से पीडिक मरीजों के लिए है हम आपको बताना चाहते हैं आईसमान भारत कार्ड के साथ साथ मान कि विभाजन नहीं है जो भी मरीज मानता है उसको आवस्त्ता अंशार धंजा सुपलब कराई जाती है उसमें जाति धर्म संपुर्णाय धल्कों हम लोगों ने नहीं देखा है आप निश्च उठा करके देखेंगे बड़ी संख्या में मिकमत्री साहता कोच से हमने साहता दंभीर लोगों से कीडिक मरीजों को प्रदान किया ह जिन्हें ने दिमांद किया है और यहां तक एक सवाल प्रसंद में विस्तार से आपने बोला जोनपूर के मेडिकल कालिस के बारे में वैसे तो मानदेव जी हो पिसी को नंगा नहीं करना चाहते है किसी को आइना दिखाना नहीं चाहते लेकिन चुक्कि मानिस अगसे में सवार उठाय तो मैं इस परस कर दो जौनपुर्का मेडिकल टालेश समाजवादी पार्टी की सरकार में बनना सुरूआ आप सुनेजिए पुरी बार अरे सुनेजिए अपको उत्तर सुनेजिए अरे बैठो ना तुम अबिए अबिए बैटर प्लीज वे अपी की बात कर आओ आओ आफी दिन्म बनना सुरुआ अबिए अबिए नफीस नहीं अरे उत्तर आजा ने जी जी प्लीज पानी नहीं चाहिए बैए पानी बिढ़ो जानपुर्टा मेडिकल कालेज भाइसाब लोगों की सरकार में बनना शुरू हुआ और उसमें टेंडर मिला टाता कंपनी को टाता कंपनी के अधिकारियों को जबरस्ती बलाग एक बेक्तिकों इन्होंने काम दिला दिया और भगोरा साबीत को भाग गया और काम की गुर्वत मेरा से लुपार्टी की सर्कार में स्वाफ से वाइ, ऊछ्च leggते के सर्कार में क्य Gustрах है, समाजबादी पारथी कि सर्कार में क्या होता है, अधार पाली बार में बता दू पाहली बार, चूंकि मानीत सदस्व्यम्जि किस्सक है, पूरे भारत के दिहास में पहली बार हो रहा है कि हम 20 सेली के चीकिस्तिकों को 5 लाख रुपे तक भिटिंग्स से दे रहे है आज पकर दिखास नहीं आगा है, पहली बार हो रहा है, नहीं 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 आपको इजाज़त नहीं है। आप सुने हो ये नहीं भाने जिए जो कुछ की तुभाने क्रिका के रहें नहीं लिखा जाएगा। नहीं है, आपको इस बाज के इजाज़त नहीं है, यूर नाट इलाव टू स्पीक, जो कुछ इन्होंने बोला नहीं लिखा जाए, ऐसे नहीं है कि कोई भी पीछ में ख़लाओ के बोला शुरू कर देगा, डॉक्तर आगे नहीं, बैटे जिनका प्रशन है बस लास्ट प्रश किया जाता था उस पद पे, क्योंकि आज अगर इस सरकार को लगता है कि गूगल खोल करके आप डॉक्तर बन जाएंगे और आपको इस विभाग के बारे में एट उजट सब पता चल जाएगा, तो यह आपकी गलत फहमी है, डिरेक्टर जर्नल ऑंग मेडुकल एडुकेशन जब तक एक डॉक्तर नहीं होगा, तब तक उसे पता नहीं चेलेगा कि आपकी स्वासर में बस्ता कैसे ठीक होगी, और आज सिर्फ मरीदों का नहीं, डॉक्तरों का भी बहुत बुरा हाल है आपके सरकार है, और यह प्रश्न पूछना चाहूंगी कि क्या सरकार, डीजी अ सवाल इन्हों किसा सिच्छा का पूछा है, लेकिन फिर भी मैं बता देता हूँ, उत्रप्रदेश सरकार ने कैबिनेट से पास किया है, और इसको हमने नीडे लागू किया है, उसके अच्छे परिडाम आ रहे हैं, कहीं कोई दिक्कत नहीं है